कर रहे हैं?
हाँ, उनने पता नहीं कहते तो सब हैं पर उनने किया कुछ नहीं है। किया अखिलेश बाबा ने वो दिख रहा है।
कुछ नहीं किया।
लेकिन मुझे पायलट ज़्यादा अच्छा लगता है बनना।
अच्छा, परिवार के हैं या फिर गांव से हैं?
परिवार के हैं।
हमारे अखिलेश जीत जाएं।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, योगी बाबा कैसे लगते हैं?
अरे योगी बाबा भाड़ में चले जाएं योगी बाबा।
ये मुलायम सिंह यादव जो हैं उनके, उनकी पुरानी कोठी है और ये नई कोठी है इसके बगल में। ये पूरी नई कोठी है, पुरानी कोठी है। और पुरानी कोठी मतलब इसमें जो बड़े भाई थे, रतन, रतन सिंह, वो उनका ये यहाँ पर घर है। और उनकी रतन सिंह अब नहीं रहे, वो सेना में थे और उन्होंने सेना में सेवा की थी। बासठ के युद्ध में भी, जब चीन के साथ युद्ध हुआ था, भारत चीन का, और उसके बाद पाकिस्तान, भारत पाकिस्तान का भी युद्ध हुआ था पैंसठ में, तो उन्होंने उसमें अपना जो है सहयोग दिया था, उस युद्ध में भी थे। और उनकी यहाँ पर पत्नी है, बताई जाती हैं, वो अभी हैं, और यानी कि मुलायम सिंह यादव जी की भाभी। तो यहाँ पर हैं अभी जो लोग, उनसे बात करते हैं। तो आपसे बात हो जाएगी? आपसे खाना खा रही हैं ना? अच्छा, तो ये आ, आप जो है, जो मुलायम सिंह, हाँ मतलब दादी, आ, दादी नहीं, चाची, चाची, हम्म, यानी कि मुलायम सिंह यादव जी की भाभी। तो मुलायम सिंह यादव जी की भाभी हैं, यानी रतन सिंह जो थे उनकी वाइफ। तो आ, यहाँ पर हैं। बाकी सब लोग देखिए नॉर्मल तरीके से रहते हैं यहाँ पर, बिल्कुल वैसे ही खाना वाना जैसे गांव में चलता रहता है। आप गांव से हैं?
हम गाँव से ही हैं।
गांव से हैं। क्या कब से यहाँ पर मतलब क्या माहौल है इस बार का, क्या लग रहा है, कैसे?
अच्छा लग रहा है।
हाँ। तो यहाँ पर जैसे मतलब इस बार अभी आए थे नेताजी, मिले थे आपसे?
हाँ, नेताजी जब आए तब मिलता हमसे। हाँ।
मिलते रहते हैं। देखिए खाना खा रही हैं अभी, ज़्यादा वो बा, बात तो नहीं कर सकते हैं। कितनी उम्र है दादी की?
पता नहीं।
कितना उम्र है आपकी? हाँ, उम्र नहीं जानती हैं। अच्छा, तो जो, जो आपके वो हैं, जो akhilesh yadav जी हैं, उनको आशीर्वाद दिया है इस बार आपने चुनाव के लिए?
हाँ। नहीं तो आती।
आए थे?
आई तो आती।
हाँ, तो खाना खा रही हैं वैसे। तो ये आ, उनकी जो है ताई हैं, बड़ी चाची हैं। और यहाँ पर आप देखिए कि किस नॉर्मल तरीके से लोग रह रहे हैं। और यहाँ पर जो तालाब है, <laughs> आप आप गांव की हैं? गांव की है घर की हैं?
हाँ, बगल में रहते।
बगल में रहती हैं।
हाँ।
अच्छा, क्या लगता है आपके गांव में ही मुख्यमंत्री और सब लोग यहीं पे रहते हैं, सांसद सारे?
हाँ, रहते हैं।
हम्म, कैसा लगता है आपको?
अच्छा लगा तो कैसे अपने गांव के लड़का है तो अच्छा तो लगता ही है।
हम्म,
हाँ, ये चेहरा है कि हमारे अखिलेश जीत जाए।
हम्म।
हाँ।
अच्छा, योगी बाबा कैसे लगते हैं?
अरे योगी बाबा भाड़ में चले जाएं, योगी बाबा। हाँ, यहाँ योगी बाबा की बात ना।
या योगी बाबा की बात नहीं करना है?
नहीं नहीं बात मत करना।
हाँ, ऐ- ऐसा मतलब गुस्सा है क्या बहुत ज़्यादा?
हाँ, हमें इसलिए नफरत है, हमारा सब बर्बाद कर दो है।
हाँ,
हाँ।
कह रहे हैं काफी।
कौन मिल जाओगी बाबा तो
ये बता, योगी के बारे कितने परेशान हैं। सारी खेती है सो सड़ खाए गए, गैया खाए गए और सड़ गैया सब योगी के सड़ खाए जात, हम लोग का खाएं। हाँ, बच्चे का खाएं जब। हाँ,
अच्छा, लेकिन बीजेपी ने काफी बदनाम भी किया है सैफई के नाम पे कि वो महोत्सव होता था उसमें ज़्यादा पैसा वैसा लगाते थे ऐसा वैसा।
तो पैसा लगाते हते तो जब कमाते थे तो लगाते।
हम्म,
योगी को हम का गो, योगी को तो कुछ गो नहीं मम्मी।
हम्म,
फिर योगी योगी तो बदनामी करते बिना मतलब में।
हम्म।
हाँ, योगी को हम पैसा लगो आओ तो योगी अस्पताल में, अखिलेश ने अस्पताल बताओ, फिर फीता काटी चलो गो। का होगी यहाँ सफाई में काम करो, सड़क तो बनाई नहीं कहूँ, एक अस्पताल तो को बनाए नहीं गो। और जब कहा तो मैंने काम किए, काम किए, लड़का तो कोई लगाए नहीं। हाँ, ये सब बैठे पे
आपका शुभ नाम क्या है?
है नाम नाम अम्मा का है?
नाम क्या है आपका शुभ का?
हाँ, अम्मी पूछो, अम्मी पूछो।
आपका नाम क्या है? नाम?
समुंदरा।
समुद्रा,
समुंदरा।
हम्म।
तो तो आपके घर में तो सब लोग हैं, सांसद हैं, मुख्यमंत्री हैं, सब लोग हैं, तो कैसा लगता है आपको?
समुद्रा है नाम।
बहुत अच्छा।
हम्म,
बहुत अच्छा लगा।
अच्छे लगता।
अच्छा लगता है।
हम्म।
तो यहाँ पर आ, आपको दिखाया,
ओगी के लिए कुछ बनाए कुछ निकालते करो।
हाँ दिखाएंगे,
हाँ, बना के दिखाओ करो कुछ।
हाँ हाँ दिखाएंगे, क्यों नहीं दिखाएंगे। तो ये पुरानी कोठी है, तो यहाँ पे भी आते हैं, वहाँ पे भी आते हैं, नई कोठी पे।
हाँ हाँ, सब में सब आते जब द्वारो है तो यूं ते हैं, ते यहीं से आते।
हम्म, तो या अभी यहाँ पे कौन कौन रहता है? मतलब आप आप रहती हैं और स-
अरे ये यही ये सब लोग यही के।
यही के यही।
अच्छा।
कितनी छोटी है तेरे पास।
पार्टी से जुड़ गए हैं या फिर मतलब हैं पहले से ही हैं कार्यकर्ता हैं आप भी?
पहले से ही हैं वो तो जुड़े हुए हैं हाँ। कार्यकर्ता तो नहीं है देखो दुकान पे बैठे हम्म, समझो।
हम्म दुकान है तो दुकान पे आपकी क्या मतलब चलता उलता है दुकान यहाँ पे आसपास?
हाँ चलता
अच्छा, जो लोग यहाँ पे आते हैं मतलब वो यहाँ आते हैं।
वैसे भी चलता है गाँव गली आते वो भी कुछ लेते ही देते हैं।
गांव तो आपका काफ़ी विकास हुआ है गांव में आपके।
गाँव में कहा बहुत अच्छा ही है।
हम्म, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे।
अब आपको दिख रही हो तो कुछ बताओ आप ही। हाँ दिक्कत वैसे हमें तो नहीं दिख रही।
<laughs> अच्छा, और क्या लगता है इस बार चुनाव वगैरह में क्या होने वाला है, आपको क्या क्या अनुमान लगा रहे हैं आप लोग?
अनुमान में क्या लगा रहे भाई अब यहाँ तो सब जीत ही रहे आगे पीछे की तो मुझे पता नहीं भाई।
ज़्यादा पता नहीं है।
हाँ।
ये तालाब में सूख गया कि तालाब क्यों
ये वाटर लेवल नीचे जा रही इसलिए यहाँ की समर बंद कर दी।
बंद कर दिया समाज, इसलिए पहले यहाँ पे तालाब हुआ करता था, हैं?
हाँ।
पानी नहाने वहाने के लिए।
हाँ वैसे कच, कच, कच्चा तालाब था फिर मुलायम सिंह सरकार में ये पक्का हो गया।
कितना साल पहले की बात है जब ये तालाब एक नहाते वहाते थे लोग?
बना है।
हाँ,
अच्छा शायद चौरानवे ये हाँ।
चौरानवे में बना था, चौरानवे बन गया था। अच्छा, और
शायद चौरानवे ही का है।
अच्छा, और उसके बाद कब बंद हुआ है?
बंद तो अभी हुआ पानी साल दो साल पहले।
हम्म, बंद अभी हुआ है। अच्छा, तो कब से देख रहे हैं आप लोग मतलब मुलायम सिंह यादव जी को और सब लोगों को, मतलब
अब हमारी उम्र पैंतालीस वर्ष की हो गई।
तभी से देख रहे हैं आप?
अब याद तो थोड़े बाद का है मान लो।
तो मुलायम सिंह यादव जी उन्नीस सौ बानवे में समाजवादी पार्टी का गठन किया मुलायम सिंह यादव ने, और उसके बाद सीएम रहे तीन बार, फिर रक्षा मंत्री भी रहे, और अब akhilesh yadav पूरे मुखिया बन करके अब कुछ पिछली बार मुख्यमंत्री थे। इस बार क्या होगा, आप जैसे बता रहे हैं, इस बार क्या कहेंगे वैसे, इस बार बनेंगे मुख्यमंत्री दोबारा से?
जी बनेंगे दोबारा बने।
हाँ, तो इस बार भी मुख्यमंत्री बन सकते हैं, इनका कहना है। और बच्चे भी यहाँ पे घूम रहे हैं। आप लोगों का क्या नाम है आपका?
आर्या यादव।
जी, तो आप परिवार के हैं या फिर गांव से हैं?
परिवार के हैं।
अच्छा, क्या क्या नाम है आपका पापा का?
डॉक्टर अक्षय यादव।
अच्छा, और अक्षय यादव जी के पापा का नाम?
रामदास यादव।
तो मुलायम सिंह यादव जी से कैसे मतलब क्या हाँ, इनके बाबा हैं। रामगोपाल यादव जी जो हैं वो आपके आ, मतलब दादा हैं?
हाँ।
दादाजी हैं। अच्छा, तो यहाँ पर जैसे आपके ही परिवार में सब लोग हैं, यहाँ पर सांसद भी हैं, मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, कैसा लगता है आप लोगों को?
अच्छा लगता है।
तो क्या आपको क्या बनना है, मतलब?
पायलट।
पायलट बनना है? क्यों, नेतागिरी नहीं पसंद है आपको?
हाँ। अच्छी लगती है।
हाँ।
लेकिन लेकिन मुझे पायलट ज़्यादा अच्छा लगता है बनना।
अच्छा, तो आप लोग पायलट बनेंगे। और पायलट क्यों अच्छा लगता है आपको?
मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। प्लेन्स वगैरह भी मुझे बहुत अच्छे लगते हैं।
हम्म, अच्छा, इधर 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 जाओ, इनको जाने दो। हम्म, तो पढ़ाई करती हैं आप?
हाँ।
किस किस क्लास में?
सिक्स्थ।
सिक्स्थ में। तो क्या लगता है अभी इस बार आए थे, मिले थे आप नेताजी से?
अभी तो नहीं।
हम्म। कितने पहले मुलाकात हुई थी?
बहुत दिन हो गए हैं।
बहुत दिन हो गए हैं। तो देखिए बच्चे भी घूमते रहते हैं। और यहाँ पर आपके गांव में कैसा लगता है और दूसरे गांव से अलग कैसे लगता है आपका गांव?
हमें बहुत अच्छा लगता है कि हम सैफई के गांव में रहते हैं और ये अच्छा लगता है।
हम्म। हम्म। क्या मतलब अलग है आपके गांव में?
यहाँ पे पीएम भी हैं और बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं।
हम्म। अच्छा, स्टेडियम।
स्टेडियम्स भी हैं, उधर क्रिकेटर्स भी आते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं।
अच्छा। हम्म। क्या मेडिकल है?
बने उधर मेडिकल कॉलेज, इतनी चीज़ें बनी।
हम्म। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम दीशु यादव।
अच्छा, तो आप इनकी बहन है?
नहीं, बहन नहीं है, चाचा की लड़की।
हाँ। हम्म। क्या कहेंगे आपके गांव मतलब काफ़ी अलग है और दूसरे गांव से?
हाँ, हमारे गांव में विकास हुआ है तो सबसे अलग है।
हम्म।
अगर इस बार अखिलेश बाबा आए तो जैसा हमारा गांव है वैसे ही हर गांव बनेगा।
हम्म। ऐसे ग- हर गांव बनेगा।
हम्म।
अच्छा, लेकिन योगी जी ने, योगी बाबा भी तो कहते हैं हम पूरा बहुत बढ़िया डेवलपमेंट कर रहे हैं।
हाँ, उनने पता नहीं, कहते तो सब हैं पर उनने किया कुछ नहीं है। किया अखिलेश बाबा ने, वो दिख रहा है।
कुछ नहीं किया। हम्म। आपको क्या बनना है बड़े होके?
मुझको तो टीचर बनना है।
टीचर बनना है। मतलब कोई नेता, राजनेता उस फील्ड में नहीं जा रहा है?
मतलब मैं जाना नहीं है,
ऐसा क्यों?
जाना नहीं है। मतलब अच्छा तो लगता है पर मेरा मतलब मन छोटे से टीचर ही बनने का था।
अच्छा अच्छा, ये टीचर बनेंगी।
हाँ।
तो फिलहाल यहाँ पे जो हैं, अ, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लोग हैं और जो जैसे हैं, और यहाँ पर ये गांव है, गांव के लोग भी यहाँ पर रहते हैं। और ये देखिए गांव है उनका बगल में, और यहाँ पर भी घर है इनका। तो यहाँ पर पूछते हैं कि क्या कैसे यहाँ पर लोग हैं। तो, तो सीएम जो रह चुके हैं, सांसद हैं और सब कुछ है, यहाँ पर लोग आपके बगल में ही हैं। आपका घर है ये?
हाँ, घर है।
हम्म? नहीं, आपका घर है क्या? किसका घर है ये?
हाँ, घर है भैया का घर है।
घर ही है अपना।
अच्छा, आपका घर ये है।
हाँ।
अपने ही सारे लोगों के मकान है।
तो आप भी यादव जी हैं?
जी।
अच्छा, तो यहाँ पर कैसा लगता है आपको इस गांव में?
हम्म। अच्छा लगता है।
आप तो एकदम बगल में पड़ोसी हैं।
जी जी।
हम्म। तो क्या कुछ आपको मतलब आप यहाँ पे उनके काल में क्या कुछ हुआ अलग, अब क्या नहीं हो रहा है बीजेपी के काल में?
उनके काल में
विकास हुआ है हमारा सबका और आगे भी होगा अब जब आएगी सरकार।
हम्म। हम्म।
योगी जी ने तो इधर देखा भी नहीं आके।
हम्म।
और
पूरे देश में कहीं नहीं देखा योगी जी ने तो।
तो गांव वाले किस नज़र से देखते हैं पूरे परिवार को?
तो अच्छी तरीके से दिल में है, सम्मान है।
सम्मान है
हम्म, नहीं ये कहा जाता है ना परिवार को ही बढ़ाने के लिए करते हैं, बीजेपी आरोप लगाती रहती है।
परिवार को परिवार को क्यों, पूरे देश को एक नज़र से देखते हैं,
हम्म।
पूरे प्रदेश को।
पूरे प्रदेश को।
अच्छा, और हिंदुत्व के आरोप को क्या लग, लगता है कि मतलब हिंदुत्ववादी जो एजेंडा है बीजेपी का?
ये तो बीजेपी की बातें हैं, कुछ भी कह सकती हैं।
हम्म।
योगी जी हैं, जो कर लें वही ठीक है, और क्या।
तो ये अच्छा, तो आप लोग क्या कर, क्या करते हैं आप?
अब की बार सपा सरकार बनेगी, योगी जी जाएंगे।
नहीं, आप क्या करते हैं मतलब वैसे?
कुछ नहीं, खेती करते और क्या।
खेती किसानी करते हैं। प- पढ़ाई लिखाई की आपने?
जी।
तो नौकरी वगैरह नहीं मिली?
अभी नहीं,
अब उम्र हुई है अब
देखेंगे।
हम्म। तो यहाँ पर हम्म।
और योगी जी ने तो निकाली नहीं है नौकरियां, लगेंगी कहाँ से?
हम्म।
बस खेतों में काम कर रहे हैं और क्या।
हम्म। तो यहाँ पर ये ये एक, आप इसी घर के हैं? अच्छा, क्या नाम हुआ आपका?
सुभाष चंद्र।
अच्छा, आप भी किसानी खेती करते हैं?
हाँ हाँ किसान जो दर मिले तो आए।
अच्छा, क्या लगता है नेताजी आपके बगल में ही हैं सब लोग?
हाँ नेताजी कहाँ लगा था?
मतलब क्या माहौल है यहाँ का?
माहौल ठीक है जीते जीत गए जीत गए वोट दिए।
जीत गए? अच्छा, तो यहाँ पर जो देख सकते हैं कि सैफई का क्या माहौल है, क्या कुछ है, उनके घर का माहौल हमने दिखाया, तमाम लोगों से बातचीत की जो पुराने लोग हैं और जो भी उनके घर परिवार के लोग यहाँ पर हैं। फिलहाल चुनाव दिलचस्प है और माहौल भी गर्म है, और भी दिखाएंगे, देखते रहिए हमारे साथ।
खबरों में बने रहने के लिए FORUM4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।